हेलो भाई चैनल आज चैनल Bollywood Corner. तो भाई लोग हम बात करने वाले Pathan के Theory के बारे में। तो Theory की Theory से बात करें तो Pathan के अंदर जो कुछ होगा, जो ट्रेलर के अंदर दिखा है ना, उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उस शिप के बारे में जो Pathan के अंदर दिखी और जिसके बारे में बातें ज़्यादा हो रही है, यानी कि वॉर का कनेक्शन। तो Pathan की Theory में ये है कि एक सीन है जिसके अंदर हमें एक शिप दिखाया गया है टूटा फूटा सा। तो उस शिप का same to same photo war के एक सीन से कनेक्ट हो रहा है। जब वॉर के अंदर टाइगर एंड ऋतिक की फाइट होती है एंड में फाइट सीन उस शिप के अंदर, तब वो शिप तबाह हो रहा होता है, तभी सेम फोटो मैच हो रहा है। तो इसका मतलब वॉर और Pathan का कनेक्शन है। तो Pathan के अंदर उस शिप का नाम दिया है एसगार्ड। तो हाँ, उस शिप का नाम एसगार्ड है एंड वो शिप रशिया से कनेक्टेड है क्योंकि उस शिप के ऊपर रशिया वाले नंबर्स है कुछ। एंड उसके बाद दूसरा कनेक्शन ये आता है कि दीपिका पादुकोण का एक शॉट है जिसके अंदर दीपिका पादुकोण अलग हेयर स्टाइल लेकर यानी कि भेस बदल कर किसी जगह पर घूम रही है, यानी कि किसी ऐसी जगह पर जहाँ पे वो जासूसी कर रही है शायद से, और उस जगह पर बहुत सारे रशिया वाले मार्क्स है। दीपिका पादुकोण के आगे पीछे रशिया वाले काफ़ी मार्क्स है, नंबर्स लिखे हुए हैं, जिससे हमें ये पता चलता है कि रशिया वाली चीज़ें क्या है। और बात करें तो जॉन इब्राहिम का जो कैरेक्टर है कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर वो पैसे लेकर मारने लगता है कहीं पर भी, तो शायद से उसे किसी ने कॉन्ट्रैक्ट दिया है एंड वो इंडिया के ऊपर एक बिग मिसाइल छोड़ने वाला है। तो वो मिसाइल किसी से खरीदता है, उस साइंस साइंस लैब से उसका कनेक्शन क्या है। एंड एक सीन है जिसके अंदर एरोप्लेन के ऊपर से Pathan की पूरी टीम नीचे कूदती है एंड किसी बड़ी सी कांच वाली मिरर पर फायर करती है, तो वो टूटती है। तो अगर उस चीज़ को ध्यान से देखोगे तो वो शायद से आ, उस लैब से कनेक्ट है, I think so. और ये सारा कनेक्शन किसी बर्फीली जगह से है, क्योंकि वॉर के अंदर भी एंड का फाइट सीन बर्फीली जगह पर था जहाँ पर एसगार्ड शिप था, और यहाँ पर भी कोई लैब बर्फीली जगह पर है, तो शायद से वहाँ पे कोई मिस्ट्री है एंड कौन सा बंदा है जो SPY Universe का बिग डैडी है, उसके बारे में तो बाद में बात करेंगे। लेकिन जहाँ पे जॉन इब्राहिम की ये भी पता चलता है कि जॉन इब्राहिम रॉ को धमकी दे रहा है, इंडिया को धमकी दे रहा है कि वो हमला करने वाला है और बोलता है टाइम स्टार्ट now. तो शायद से कि वो आ, बोलते हैं ना कि दहशत दिखाना जा रहा है कि हम अभी ये करने वाले हैं। तो डिंपल कपाड़िया बोलती है कि Pathan के वनवास का टाइम खत्म हो चुका है। तो Pathan इस फिल्म के अंदर दो बार पकड़ने वाला है। पहली बार तब जब ऑब्वियसली वो शुरुआत में जो सीन दिखाया था पूरा खून से लथपथ और बोलता है जिंदा है, तो वो सीन है। और दूसरा सीन शायद से किसी ट्रेन के अंदर है जहाँ पर Pathan का एक्शन हो रहा है ट्रेन के अंदर, तो शायद वहाँ पर टाइगर आ सकता है Pathan को बचाने के लिए। एंड दीपिका पादुकोण के भी लोगों को लग रहा है कि दीपिका पादुकोण Pathan को डबल क्रॉस कर सकती है, क्योंकि कुछ ऐसे सीन्स दिखे थे ट्रेलर के अंदर कि ऐसा फील हो रहा था कि दीपिका पादुकोण Pathan को ओवर क्रॉस करेगी। शायद वो, वो बात की बात है, शायद कंफ्यूज करने के लिए ऐसा किया हो, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है कि कोई बिग डैडी है जो Tiger 3 के अंदर रिवील होगा। अब आ, इसका इमरान हाशमी का Pathan के साथ क्या कनेक्शन है ये देखने की बात होगी, क्योंकि इमरान हाशमी Tiger 3 का विलन है एंड शायद हमें कुछ हिंट मिले इमरान हाशमी के कैरेक्टर का टाइगर Pathan के अंदर, क्योंकि इमरान हाशमी भी कोई एक बिग विलन हो सकता है जो जॉन इब्राहिम के बाद SPY Universe का विलन हो एंड then हमें कोई बिग डैडी देखने को मिले वॉर की वॉर टू के अंदर। तो अनटाइटल एक फिल्म है जहाँ पर Pathan एंड टाइगर एक साथ आएंगे एंड then war to आएगी। तो बहुत लंबा सफर है। आपको ये थ्योरी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखना। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।